तो भाई अब बात करते हैं फ्रंट लुक्स की। तो फ्रंट लुक्स कार के बहुत ही बोल्ड हैं, it's very bold, it's big big, मतलब आगे जो मर्सिडीज़ का एक लोगो है वो बहुत ही अल्टीमेट लगता है। लाइट्स इसकी LED intelligent headlamps जो मर्सिडीज़ के हैं। तो अब आ गया आप सब लोगों का favourite part, that is service cost and running cost. तो 1 2 3 4 और ये खड़ी अपनी वायरल 5। यहाँ पे ये दो नमूने, तीन नमूने एक्चुअली, तीन
और एक कैमरे के पीछे,
कैमरे के पीछे जीनियस। तो आज मौसम कुछ ऐसा हो रहा है भाई,
नहीं था मैं जो हूँ
तो ऑलमोस्ट ठंड चालू हो चुकी है, ठंड की शुरुआत, और मौसम मज़ेदार हो गया है। मेरे पीछे जो कार है this is GLE 250D। आज पूरा दिन अपने साथ ही है। थोड़ा सा इस कार के बारे में बताते हैं, प्लस चलते हैं ड्राइव पे, ड्राइव क्वालिटी की बात करेंगे। And this car is for sale. क्या देख रहे हो?
व्लॉग में आ रहे हम तो
व्लॉग में आ रहे हैं। तो एक बंदे ने कमेंट किया था कि आजकल पूछते नहीं हो टर्बो फैमिली कैसी है। तो भाई टर्बो फैमिली मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया है और मैं बिल्कुल मस्त झकास। तो आज वैसे झकास होने के दो चार रीजंस की, एक तो अपन चला रहे हैं ये महंगी वाली गाड़ी, महंगी वाली मतलब this is Mercedes GLE 250d, diesel car है, बट इतनी स्मूथ है कि मेरे को फील भी नहीं हुआ एक बार भी कि कहीं से भी ये डीजल कार है। प्लस जो मौसम हो रहा है, तो मौसम मतलब फुल बारिश वाला मौसम, सुबह से आज बारिश हो रही है और आज दिल्ली जैसा बिल्कुल नहीं लग रहा। ऑल्दो मैं भी गुड़गांव में हूँ बट बिल्कुल भी फीलिंग नहीं आ रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कहीं पे मैं आ गया हूँ हिल स्टेशन पे। तो आज हिल स्टेशन जैसा बिल्कुल मौसम, एंड मौसम ने आज सामान बांध दिया भाई। अब थोड़ा सा आगे पैच खाली दिख रहा है और पावर की बात करते हैं तो वैसे ऑलरेडी मैं 60-70 की स्पीड पे हूँ मैं, तो ये 80 की स्पीड मतलब इस रोड की जो स्पीड लिमिट है वो 80 है, मैं भी चल रहा हूँ 66 पे। और थोड़ा सा इस तरीके से दिखा देना कि आगे भी दिख जाए और ये भी दिख जाए। तो वैसे आगे से फिर से ट्रैफिक आ गया, ट्रैफिक हल्का सा कम होते ही फिर दोबारा शुरू करते हैं। But this is a very good thing कि बड़ा अच्छा सा दिख रहा है। एलिवेशन 218-17 मीटर, मतलब एलिवेटेड रोड पे हूँ मैं। नॉर्थ ईस्ट की तरफ मैं हेड कर रहा हूँ। गुड थिंग, टाइम अभी हो रहा है 1:23 PM, जो बिल्कुल भी लग नहीं रहा कहीं से बाहर मौसम देख के। खिंचा मारते हैं एक, ये ओ तेरी क्या बात है, देखो पावर देखो कैसे बढ़ रही है एकदम बिल्कुल 103।
और ये ब्रेकिंग, तो ब्रेकिंग इतनी अल्टीमेट है इस कार की, एंड थ्रोटल रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। इतनी बड़ी SUV होने के बाद भी इतना अच्छा throttle response. So this is 2143 cc 201 bhp and believe me यार, चला के मजा आ गया। आज सुबह से मजे ले रहा हूँ मैं। और थोड़ा सा वैसे ये भी खोलना बनता है, तो सनरूफ मतलब लाइट आ गई अंदर और बेटर लग रहा है। और बारिश हो रही है तो वैसे भी आज मौसम तो टॉप नॉच हो रहा है। तो I am on date with her. काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि भाई आपकी शादी हो गई क्या? नहीं, मेरी शादी नहीं हुई है। मेरी गर्लफ्रेंड वायरल, दूसरी छोड़ दी, तीसरी जाने वाली है, एक रह गई, एक और जल्दी बनाएंगे। जल्दी मतलब जैसे ही इनसे छुटकारा मिल जाएगा तो वापस दो पे आ जाएंगे, तो एक से बली दो। तो भाई अब बात करते हैं फ्रंट लुक्स की। तो फ्रंट लुक्स कार के बहुत ही बोल्ड हैं। It's very bold, it's big big, मतलब आगे जो मर्सिडीज का एक लोगो है वो बहुत ही अल्टीमेट लगता है। लाइट्स इसकी LED intelligent headlamps जो मर्सिडीज के हैं, जो स्पेशल है। एंड बिलीव मी, अगर रात को जला दो ना हाई बीम पे तो सामने पूरा क्लियर हो जाता है, कितना भी अंधेरा हो। तो ये मर्सिडीज़, ऑडी, BMW सारी कार्स जितनी भी हैं उनकी खासियत है कि ये पर्टिकुलर चीज़ जो हेडलैम्प वाला डिपार्टमेंट है वो इनका बहुत ही अच्छा है। टेल लैम्प्स भी कंप्लीट LED। तो बूट स्पेस इस कार का बहुत ही बड़ा है, अच्छा खासा बूट स्पेस है इस कार में, अच्छा खासा, मतलब आप बहुत सारा सामान रख सकते हो आराम से। So this is a 5 seater car and actual में आप 5 जने बहुत आराम से बैठ सकते हो, और 4 तो मतलब एम्पल स्पेस, एम्पल। कार वैसे हाइट में काफ़ी बड़ी है, साइज़ में बहुत बड़ी लगती है। GLS सबसे बड़ी आती है मर्सिडीज़ की कार, बट GLS और इसको अगर साथ में खड़ा कर दो तो हाइट और विड्थ इसकी बराबर है, सिर्फ लेंथ का फ़र्क होता है। GLS थोड़ी सी लंबी होती है। So this is a proper SUV। SUV मतलब जो टायर हैं वो काफ़ी बड़े हैं, मतलब 18 इंच एलॉय, then 255 width है टायर की, 50 वॉल है, मतलब टायर आप किसी भी टेरेन पे लेके जाओगे तो परेशान नहीं करेंगे। सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है कार का, बॉडी रोल बहुत कम है एंड इसमें सिलेक्ट भी कर सकते हो आप, ड्राइव सेलेक्ट। ये रहा, 4 मोड है, इंडिविजुअल मतलब आप सेट कर सकते हो, फिर उसके बाद 4 mode, sports, comfort, rain and wet and उसके बाद ऑफ रोडिंग। एंड यहाँ पे ये एक सिलेक्शन है जो बेसिकली आप स्क्रीन पे सब कुछ सिलेक्ट कर सकते हो। Then media controls, उसके बाद AC controls. तो AC इसके अंदर 2 जोन क्लाइमेट कंट्रोल है, मीटर कुछ दिखता है ऐसा, पैडल शिफ्टर्स मतलब आप गियर चेंज कर सकते हो, स्टार्ट एंड स्टॉप बटन। तो start and stop button normally लोग कहेंगे कि यार ये भी दिखा रहे हो, बट अगर मर्सिडीज से ही आप एडिशनल लेते हो तो करीब करीब 2-3 लाख रुपए का पैकेज है, और सिर्फ स्टार्ट एंड स्टॉप बटन का। तो रियर सीट्स कुछ ऐसी दिखती हैं, बहुत सारा space and car is very wide, very open and comfortable to drive, seriously comfortable to drive. तो एवरेज की बात करें तो प्रैक्टिकली ये कार आराम से एवरेज देती है 12 के आसपास, 11 12 11 12। ये मैं सिटी की एवरेज बता रहा हूँ, जो एक इस साइज़ की गाड़ी के हिसाब से बहुत ही अच्छी एवरेज है। तो अब आ गया आप सब लोगों का favourite part, that is service cost and running cost. तो सर्विस कॉस्ट इस कार की है 40,000 रुपीज़ अगर आप कंपनी से कराते हैं, मतलब मर्सिडीज से। एंड जो ड्यूरेशन है वो है 15,000 किलोमीटर का या फिर एक साल। बट नॉर्मली वैसे लोग कई बार चला भी लेते हैं, कई बार नहीं भी चला पाते। एनीवेज that's subjective, हर किसी का अपना अपना चॉइस होती है। तो कार की अगर एवरेज की बात करें तो प्रैक्टिकली ये 12 के आसपास की एवरेज देती है सिटी में, तो हम 12 की ही एवरेज पकड़ के चल लेते हैं। अगर 12 की एवरेज के हिसाब से आप 15,000 किलोमीटर इस कार को चलाते हो तो 1250 लीटर ऑफ फ्यूल आप डलवाते हो। 1250 लीटर ऑफ फ्यूल को अगर आप दिल्ली का जो प्राइस है वो है 66 रुपीज़ पर लीटर, उससे अगर आप मल्टीप्लाई कर लेते हो तो 82,000 रुपीज़ का फ्यूल होता है। तो अगर आप इस कार को चलाते हो 15,000 किलोमीटर, that means 40,000 rupees की सर्विस और 82,000 रुपीज़ का फ्यूल। तो ये कार आती है 80 लाख रुपीज़ की न्यू और अपने शोरूम पे अवेलेबल है ये कार 43,75,000 रुपीज़ की। और आप इस कार को लोन पे भी ले सकते हो, मतलब अगर आप लोन कराना चाहो तो लोन भी हो जाएगा। अगर आप इंस्टॉलमेंट कराते हैं और लोन कराते हैं तो 80% लोन हो सकता है, 20% Down Payment. 20% जो Down Payment है वो आएगी करीब करीब 8,75,000 पे, 8,75,000 रुपीज़। और जो इंस्टॉलमेंट आएगी 5 साल की वो आएगी 77,000 रुपीज़ पर मंथ 5 साल के लिए, मतलब इंटू 60, तो 60 इंस्टॉलमेंट्स आएगी इतने की। कार है 2016 मॉडल, 33,700 किलोमीटर चली हुई, कंडीशन आप लोगों ने खुद नहीं देख ली है। तो अगर आपको ऐसी कोई कार लेनी हो तो आप विजिट कर सकते हैं अपने ही शोरूम, मतलब ऑटो बेस्ट इम्पीरियो पे। और अगर कोई भी कार और देखनी हो या किसी और कार की डिटेल चाहिए हो तो आप वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। वेबसाइट का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है एंड स्क्रीन पे भी आ चुका है। प्लस आप कॉल करके भी पता कर सकते हैं किसी भी कार की डिटेल, या पर्टिकुलर कोई आपको कार चाहिए हो तो वो भी आप पता कर सकते हैं। बट हम डील करते हैं सिर्फ और सिर्फ लग्जरी कार्स में ही। तो अगर आप ढूंढ रहे हैं कोई मारुति या बेसिक कार तो वो हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ कल सुबह 7:30 बजे। Bye bye, take care and love you Turbo family.